Good evening, welcome to mynewvlog friends. तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज है मतलब गुरुवार है और शाम का टाइम है, तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ गुलाब जामुन। बैक कैमरा आपको दिखाती हूँ। ये मेरी लोइया गुलाब जामुन के आटे की, और देखिए यहाँ पे इसे मैं ये तल रही हूँ मैं। और यहाँ पे मेरी चाशनी भी रेडी है ये।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना बस मैं अपना गोली मतलब कर भी रही थी और चाशनी भी मेरी हो चुकी थी। तो मैंने ना इतने गुलाब जामुन मैंने ये चाशनी डाल डाली, मतलब मैं सस्पेन में डाल के डाली, क्योंकि मैं सोची थी पहले कढ़ाई में डायरेक्ट डुबो दूँगी, लेकिन फिर ना ये मतलब ज़्यादा ही गुलाब जामुन हो रहे थे तो मुझे ऐसे मतलब करना पड़ा। और पूरा मतलब रस सोख लिया था, क्योंकि अभी तो मेरे ना कुछ मतलब अभी तलने को भी बाकी थे, लेकिन फिर वो मतलब ज़्यादा देर तक उसको करे रखो ना तो सूख जाता है उसका आटा, इसलिए मैं फिर सब कुछ फटाफट कर रही थी, मतलब बनाना भी तलना भी। और इसमें मैंने रस में भी डाल दिया था, रस मेरा एकदम ठंडा हो चुका था, मैंने पहले ही बना के रखा था। तो ये देखिए पूरा मेरा सस्पेन मतलब भर चुका है और अभी ना इतना मेरा बाकी ही था, तो ये इसको भी मैं मतलब तल लूँगी। और मुझे फिर वापस सारे को ना फिर ये जितने तले ना उसको मैंने कढ़ाई में पहले नीचे रखा, फिर ऊपर से ना ये सस्पेन वाले जहाँ सारे डूबो मतलब डूब गए थे ना उसको रखा, तो फिर ये रस मतलब मेकअप हुआ था, ऐसा हो गया था। लेकिन बहुत अच्छे बने थे मेरे ड्राई गुलाब जामुन थे। और यहाँ पे देखिए ये ढोकला का बैटर है, ये मतलब मैंने शाम में ही डाला था, मक्खन निकाला था ना, तो बस उसी की जो छाछ थी ना उसी में मैंने ना ये सूजी और बेसन भिगोया था, और फिर हल्दी पाउडर, नमक और धनिया पाउडर मैंने डाल दिया था। तो ये गुलाब जामुन और मैं ढोकला बना रही थी, मतलब रोटी चावल उसके पहले ही बन गया था, क्योंकि मैंने ना Evening Workout छोड़ दिया था अपना, ये सब कुछ करना होता थोड़ा जल्दी लगना पड़ता है। और ये ना हींग और ये खाने वाला सोडा था, तो इसमें ना मतलब थोड़ा सा पानी डालूँगी कि सोडा एक्टिवेट हो जाए उसके लिए। और फिर उसके बाद फटाफट मतलब मिक्स करके इसको मतलब प्लेट में डालना पड़ता है।
और प्लेट में ना मैं पहले ही नीचे तेल लगा चुकी थी अच्छे से, और इसको मतलब जैसे सोडा डाल दो ना तो थोड़ा सा प्रोसेस फास्ट कर देना चाहिए। और ये दोनों प्लेट में डाल के ना मैं बस इसको कढ़ाई में चढ़ा दूँगी। कढ़ाई मैंने पहले ही चढ़ा दी थी तेल मतलब ये पानी गर्म होने के लिए, तो मैंने जिसमें रस बनाया था ना उसी कढ़ाई में मैंने डाल दिया था। मतलब मैं ऊपरा ऊपरी फटाफट कर रही थी, मतलब क्योंकि उतने ही बर्तन में करना था और मुझे लेट भी बहुत हो रहा था खाने पीने के लिए, क्योंकि फिर वैसे बच्चे सो जाए तो कोई मतलब का नहीं था, तो थोड़ा सा इसीलिए। और देखिए सारे मतलब अच्छे से मेरे ये ढोकले पूरे, ये मैंने चम्मच डाल के देख लिया, पूरे अच्छे से हो गए थे, फूल भी गए थे और बहुत अच्छे से पक गए थे। और यहाँ पे मैं ना उसका मतलब रस बनाऊंगी, तो तेल में डाला था मैंने राई, मेथी और सूखी मिर्ची, कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची और पानी डाल दूँगी। और फिर मैंने ना मतलब चीनी भी डाली थी, तो एक प्लेट मैंने ना चीनी वाला रस नहीं डाला था, और फ्रेंड्स ये मतलब आज शुक्रवार मॉर्निंग का है तो यहाँ पे इसके पहले हमारी एनर्जी ड्रिंक हो गई थी और आज भी मैंने मॉर्निंग का वर्कआउट छोड़ा था मतलब क्योंकि हमें ना बाहर निकलना है तो मुझे बस तैयारी भी करनी है तो हर काम को थोड़ा सा फटाफट करना होता है। मैं सोची थी मतलब मैं छोटा सा लोग रात में डाल के डाल दूँगी, एडिट कर ले लेकिन एडिट हुआ नहीं था मेरे से। तो यहाँ पे देखिए मैं सुबह सुबह ये ब्रेकफास्ट बना रही हूँ क्योंकि ये ब्रेकफास्ट में भी हमारा यही होता है फ्यूल। तो ये हमारा बेस्ट न्यूट्रिशन से मुझे बहुत ही पसंद है। मुझे क्या मेरे पूरे परिवार को पसंद है मतलब मेरे ससुराल मायके हम सब सब कोई इसको लेते हैं। तो ये मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट हमारा यही होता है और डिनर में भी मेरा तो यही होता है। तो जैसे मेरे हस्बैंड अब आइडियल वेट पे पूरे आ चुके हैं, मैं भी आ चुकी हूँ, किंतु भी मुझे तो ये ज़्यादा पसंद है तो मैं लेती हूँ। वो कभी कभी खाना भी खा लेते हैं मतलब, लेकिन मॉर्निंग का तो ये फिक्स ही है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच सेकमेट, तीन चम्मच फॉर्मूला और दो चम्मच प्रोटीन पाउडर ऐसे किया था। और पीछे से जयदीप बोल रहा था मम्मी लो मम्मी लो, उसको बिना कैमरा में आने का बहुत शौक होता है। जब भी मैं कैमरा मतलब स्टार्ट करती हूँ ना तो यहाँ पे देखिए मेरा बेटा ये प्रोटीन पाउडर दे रहा है और इतना बड़ा हो गया है लेकिन वो मुझे मतलब छोड़ता ही नहीं है। देखिए यहाँ पे वो ना कैमरा के आने के लिए ऊपर नीचे कर रहा था। तो ये सेक मतलब बहुत ही अच्छा है। और मेरा जो था मेन प्रॉब्लम वीकनेस, दवाइयाँ भी मैंने बहुत खाई थी। इसके पहले वाले ब्लॉग में भी मैं बहुत कुछ मतलब दिखा चुकी थी जब जब डॉक्टर के पास जाती थी तो बहुत गई थी, लेकिन होता था मतलब होता है ना अंग्रेजी दवा जितना मतलब पावर रहता है उतना असर करती थी, उसके बाद वही हालत हो जाती थी मेरी। तो बस इसलिए मैं अपना खाना पीना बदल चुकी हूँ। तो ये बस कुछ नहीं है, सिर्फ मैंने अपना जो होता है ना चाय और सुबह का खाना वाना वही थोड़ा सा मैंने रिप्लेस किया है और कुछ नहीं, खाना पीना छोड़ा है। ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने खाना पीना छोड़ के वेट लॉस किया है, बिल्कुल नहीं। बस मैं अब हेल्दी खाना खा रही हूँ। तो बस यही सब कुछ है। और ये हमारा फेवरेट सेक है तो हम दोनों का ये मैं रेडी कर रही थी और जयदीप ऊपर नीचे हो रहा था क्योंकि उसको आना था कैमरा में, तो बस मैं देख लो। तो यहाँ पे वो भी अपने को हाई बाय करता हुआ तो बहुत अच्छा लगता है। और मतलब इससे पहले से ना मेरी स्किन पे भी मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बदलाव हुआ है। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो को ना लाइक करिएगा और चैनल सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स, और कमेंट करके बताइएगा। और फिर ना मतलब सेक के बाद इनके कोई फ्रेंड आए थे तो फिर ये मैं एनर्जी ड्रिंक बना रही थी। सुबह हमारा एनर्जी ड्रिंक हो चुका था तो ये फिर दोबारा हो रहा था और कश्मीरी कहवा। तो मैं सोची बस मैं कर रही हूँ तो थोड़ा सा मैं ले लेती हूँ वीडियो, क्योंकि वैसे भी मेरा रात के बाद ना कुछ वीडियो मतलब बन नहीं पाया था क्योंकि जयदीप रो रहा था रात में, उसको थोड़ा सा हाथ में चोट लग गई, वो साइकिल पर से गिरा था, तो इसलिए मैं रात में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाई थी। लास्ट मैंने मतलब ढोकला में रस डाला, उसको भी मैं नहीं कैप्चर कर पाई थी, मतलब इतना वो रो रहा था। हॉस्पिटल भी उसको ले ले मतलब लेके गए थे, उसको ले जाना पड़ा था।
तो बच्चे मानते नहीं हैं, चाहे जितना चिल्लाते रहो। और यहाँ पे बस मैं अपना एनर्जी ड्रिंक रेडी कर लूँगी इनके फ्रेंड्स के लिए। और फिर जैसे कोई आता है तो हमारा भी दो दो बार हो ही जाता है ना, बस ऐसा ही था। और ये सुबह का ही टाइम था और सुबह थोड़ा सा मेरा काम वाम इतना ज़्यादा मतलब फैला रहता है ना, किचन भी पूरा बहुत अच्छा खासा फैला हुआ था, बर्तन वर्तन सारे। और मतलब मैं जिस कमेटी में ज्वाइन हुई ना, वो कमेटी मुझे बहुत अच्छी लगती है क्योंकि एकदम happy healthy fit India mission. और उसमें जैसे खाने पीने का तो मुझे पूरा मतलब पता चला क्या खाना है, क्या पीना है, मतलब क्या क्या नहीं खाना चाहिए था। जो मैं पूरा अनहेल्दी खाना पहले खाती थी उसकी वजह से मैं बीमार भी बहुत रहती थी, लेकिन अब मुझे बहुत ही ज़्यादा मतलब फ़र्क है। और यहाँ पे मैं बस अपना चार कप उतारते हुए, और ये ना मैं आपको बैक कैमरा दिखा दूँ, बस ये है फ्रेश एनर्जी ड्रिंक कश्मीरी कावा, कुछ भी बोल सकते हैं। तो मैंने इसमें ट्वेंटी फोर हाइड्रेट डाला था और कश्मीरी कावा बस। तो मैं इसको चख ले रही थी और मैं ना <laughs> चखने के टाइम पे बिल्कुल भूल गई कि ये गर्म भी होगा, तो मेरी जीभ में ज़्यादा ही मेरे को मतलब जीभ जल गई ऐसा हुआ। लेकिन टेस्ट तो मुझे इसका बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने बस अपना जो चाय कॉफ़ी में बहुत ही ज़्यादा पीती थी ना, एक लिमिट से ज़्यादा, बस उसको मैंने रिप्लेस किया है और उसकी जगह मैंने ना ये अफ्रेश को दिया है एनर्जी ड्रिंक को। तो एकदम पावरफुल ड्रिंक है ये और मतलब सुस्ती उस्ती थकान वकान सब जाती है इससे और वेट लॉस भी होता है। तो फ्रेंड्स बताइएगा आज का मेरा ये छोटू सा व्लॉग आपको कैसा लगा। तो ये रेडी है, चार मतलब पाँच कप थे।
तो फ्रेंड्स बताइएगा आज का मेरा ये छोटा सा व्लॉग आपको कैसा लगा। मतलब मैंने पाँच कप एनर्जी ड्रिंक बनाई थी, वो मैं मतलब उस टाइम पे बोलना भूल गई, तो चार कप मैंने बाहर दिया था और एक कप मैंने फिर दोबारा से पिया था। तो ये बहुत ही अच्छा है, मतलब ये जब से मिला है ना मैं बहुत खुश रहती हूँ, क्योंकि पहले माइंड भी मेरा ना बहुत ज़्यादा नेगेटिव होता था, बहुत उल्टी पुल्टी बातें सोचती थी, तो उस उस सब में बहुत सुधार आया। क्योंकि बीच में कुछ मतलब ऐसा तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रही थी कि मैंने व्लॉगिंग व्लॉगिंग सब कुछ मतलब छोड़ दिया था, लेकिन अब बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। तो अगर मेरा ये व्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स। Bye bye.